कंडे या उपले को आप अच्छे तरीके से डिकम्पोज करके आप देखिए इस तरीके के खाद आप बना सकते हैं। आपको बताएं कि ये बहुत एक बेहतरीन खाद बन के तैयार हो गया। आपको मार्केट से वर्मी कंपोस्ट जो परचेज करते हैं, वर्मी कंपोस्ट परचेज करने की आवश्यकता नहीं। इस तरीके से आप देखिए बिल्कुल आप डिकम्पोज करके एकदम भुरभुरी खाद आप बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए क्योंकि वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए दोस्तों आपको हम बताते हैं कि कैसे इसका डिकम्पोज करके आप इसको खाद बनाते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बता दें आपको कि देखिए ये बहुत ही भुरभुरी खाद बनके तैयार है और इसको आप कितनों दिन तक स्टोर कर सकते हैं और करने के बाद अपने गमलों में भी इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आप, हम बता रहे हैं आपको कि इस कंडे उपले से कैसे इस तरीके से बन के ये रेडी हुआ है। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि आप लिक्विड फर्टिलाइजर कंडे का आप बनाते होंगे तो जैसे हम बता दें आपको कि 4 से 5 दिन पहले मैंने एक डाला था वीडियो लिक्विड फर्टिलाइजर कैसे बनाते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, जाके वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। देखिए इसको करना ये है कि आप 10 लीटर ले लीजिए पानी और 10 लीटर पानी में इस तरीके के उपला आप डाल दीजिए। अगर ये बड़ा हो रहा था आप इसको तोड़ के दो भागों में इसमें आप डाल दीजिए। और डालने के बाद दोस्तों करना ये है कि आपको हम बता दें कि अगर ये 10 लीटर पानी है तो 10 लीटर पानी में 5 आप कंडे ले लीजिए, 5 कंडे आप इसमें डाल दीजिए, क्योंकि 2 लीटर जो पानी है, 2 लीटर पानी में एक कंडे उपयुक्त रहता है। तो हम इसमें 5 कंडे इसमें हम डाल दे रहे हैं। और 5 कंडे डालने के बाद दोस्तों आपको हम बता दें कि इसको आपको 3 से 4 दिन तक रखना है और ऊपर से एक आपको वेट भी रख देना है। वेट आप रख देंगे तो इससे ये होगा कि सारे कंडे आपके डूबे रहेंगे और अच्छे तरीके से ये लिक्विड फर्टिलाइजर बन के हो जाएगा तैयार 3 से 4 दिनों में। दोस्तों 3 से 4 दिन बाद इस लिक्विड फर्टिलाइजर को आप छान लीजिए। अगर छानने के बाद इसको जड़ में इस्तेमाल कर सकते हैं और छिड़काव भी कर सकते हैं। अब आपको बताएं कि 10 लीटर लिक्विड आपका रेडी हो जाएगा। 10 लीटर लिक्विड रेडी होने के बाद अगर आपको जड़ में देना है तो जड़ में जब देना होगा तो इसमें 1 लीटर में 1 लीटर और पानी मिक्स कर लीजिएगा। 10 लीटर है तो 10 लीटर में आप 10 लीटर पानी मिक्स कर लीजिएगा, हो गया 20 लीटर। 20 लीटर को आप अपने जड़ में 100 एम एल, 200 एम एल, 300 एम एल गमलों में जिस हिसाब से जितना बड़ा आपके पास पॉट उस हिसाब से आप गमलों में आप दे सकते हैं। उसके बाद इस लिक्विड के छिड़काव की हम बात करते हैं तो 1 लीटर लिक्विड रहेगा और 4 लीटर पानी रहेगा। ये आप समझ लीजिएगा, छिड़काव का अलग डोज है और जड़ में डालने का अलग डोज है। दोस्तों अब उसके बाद बात आती है असली टॉपिक पे कि जो ये हम ये कंडा जिसमें से निकालते हैं उस कंडे को डिकम्पोज कैसे करते हैं। तो दोस्तों हम बता दें आपको कि दोस्तों देखिए 4-5 दिन पहले मैंने बनाया था वीडियो, तो उसका कंडा मेरे पास उपलब्ध है। तो इस कंडे को कैसे डिकम्पोज करते हैं आपको हम बता रहे हैं। लिक्विड तो मैंने आपको शॉर्टकट में बता दिया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों जो ये कंडा निकलता है तो इसको निकल निकालने के बाद आप अच्छे तरीके से पहले इसको एकदम पूरा मैश कर लीजिए। इसको मैश करना आपको बहुत ज़रूरी है।
या हाथ में ग्लव्स भी पहन सकते हैं। ग्लव्स पहनने के बाद इसको मैश कर लीजिए, नहीं तो इस तरीके से मैश कर सकते हैं। इससे आपके हाथ ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि ये जो आपके हाथ में जो cow dung cake है, ये बताएं आपको कि बहुत ही बेहतरीन पौधे के लिए ये खाद मानी जाती है। तो इसको अच्छे तरीके से हम इसको चूरा इसका बना लेते हैं। देखिए इसको मैंने भुरवा बना लिया। और दोस्तों इसको अच्छे तरीके से जितना आप बारीक बना लेंगे उतना आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा ये। अब आपको बता दें कि इसमें आपको मिक्स करना है मिट्टी। अपने गार्डन की मिट्टी ले लीजिए, वो मिट्टी ले लीजिए जहाँ पे आप भुरभुरी मिट्टी है, क्योंकि इसमें बरसात के समय बरसात के समय भुरभुरी मिट्टी नहीं मिले, लेकिन आप उसको अलग से नीचे ऊपर की मिट्टी हटा के हल्का सा नीचे की मिट्टी ले सकते हैं, लेकिन बहुत नीचे की मिट्टी आप इसमें इस्तेमाल आपको नहीं करना है। तो दोस्तों इसमें मिट्टी मिला लेंगे तो इसमें आपको बेनिफिट ये होगा कि मिट्टी बैक्टीरियों का संसार है। आप इसमें थोड़ी सी मिट्टी मिला लीजिए, उसके बाद ये अपना काम करना शुरू कर देगा। अब इसमें आपको दो चीज़ और मिलाना है। पहला इसमें मिलाना है गुड़। देखिए पूरा ये इसको मैंने भुरभुरा बना लिया है, आप देख रहे हैं, और इसमें मैंने मिट्टी भी मैंने मिक्स कर दिया। अब इसमें आपको मिलाना है गुड़। गुड़ को मिलाते समय दोस्तों थोड़ा सा ये करना है कि आप इसको अच्छे तरीके से पहले पानी से पानी में इसको घोल बना लीजिए, और जब घोल बना लेंगे तो घोल बनाने के बाद इसको आप इसमें आप डाल दीजिए। और ये इतना ध्यान रहे कि इस गोबर को आपको गीला नहीं बनाना है, जितना सूखा जितना ड्राई रहेगा उतना सही रहेगा। बहुत सूखा भी नहीं सही, लेकिन मीडियम में रहेगा तो बहुत अच्छे तरीके से ये डिकम्पोज होगा। उसके बाद इसको जब अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लेंगे तो मिक्स करने के बाद इसमें आपको मिलाना है दही। जैसे गुड़ की मात्रा आपको बता दें इसमें कि आप 50 ग्राम या 100 ग्राम इसमें गुड़ मिला देंगे तो बहुत उपयुक्त है। और दही भी देखिए, दही की इतना अब इसमें हल्का से मिला देंगे तो वह भी आपके लिए सही है। इसको तरीके से अब इसको फैला के मिक्स कर लीजिए। दोस्तों मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। अब ये नहीं केवल ऊपर से इसको कर देंगे तो इसमें टाइम लग जाएगा आपको डिकम्पोज होने में। अच्छे तरीके से आप ऊपर से नीचे अब इसको मिक्स कर दीजिए। देखिए अच्छे तरीके से ये मिक्स हो गया। अब मिक्स होने के बाद इसको डिकम्पोज होने के लिए आप एक काम में करना है कि आप एक इसका लेना है बाल्टी, और बाल्टी ले लेंगे तो बाल्टी में इसको आप भर लीजिए। तो इसको हम बाल्टी में दोस्तों भर लेते हैं। और आपको बताएं कि बाल्टी लीजिएगा तो ऐसा बाल्टी ले ताकि उसमें आपको छिद्र मिल जाए। जैसे आप देख रहे हैं ये बाल्टी है, तो इस बाल्टी में अगर आपको एक भी छिद्र है तो ठीक है, और नहीं भी छिद्र है तो जो ऊपर जो ढक्कन का इस्तेमाल के इसमें आप करेंगे उसमें भी आपको छिद्र रहना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों जब आपको बता कि आप देख सकते हैं हल्का सा इसमें ही छिद्र है, तो यहाँ से भी ये निकल जाएगा इसमें।
अब इसमें हम इसको भर लेते हैं। दोस्तों, जो तरीका मैं बता रहा हूँ, ये तरीका आपको बहुत बेहतरीन काम आएगा डिकम्पोज होने के लिए। और जो ये खाद बन के तैयार होगा, इस खाद को आप किसी भी पौधे पे इसमें इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ये खाद बन के आपका तैयार होगा। आप एक बार बनाइए और बनाने के बाद इसको आप इस्तेमाल करिए, उसका आप रिस्पांस लीजिए, उसके बाद देखिए कितना बढ़िया ये वर्क करता है। अब दोस्तों एक काम ये करना है आपको कि इसको आपको ढक देना है और ढकने के बाद कोशिश ये करना है कि जैसे अगर देखिए इस तरीके से हम इसको ढक देते हैं तो आप देखिए यहाँ पे हल्का सा ये इसमें स्पेस है, आप यहाँ से इसमें हवा निकलती निकलती जाएगी। लेकिन अगर पूरी तरीके से इसको आप ढक देंगे तो आपको बाल्टी में कहीं ना कहीं आपको छिद्र दो तीन जगह करना पड़ेगा। और आपको बता दें आपको कि इसको रखना है आपको छाया जगह पे, छाया जगह पे आप रख दीजिए। एक बात दोस्तों आपको ध्यान ये देना है कि अगर इसको खाद को गर्मी के मौसम में आप बना रहे हैं तो गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा अगर टेम्परेचर रहता है और टेम्परेचर जब ये रहता है तो ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। तो उस समय अगर आपके पास डी कंपोज के जो पानी होता है, डी कंपोज का पानी अगर रहता है तो आप एक सप्ताह पर हल्का से इसको छिड़काव करके फिर इसको ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर आप इसको मिक्स कर सकते हैं। ये ध्यान रहे, नहीं तो उसकी अगर ज़रूरत नहीं है तो उस, उसको डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें आपने गुड़ और दही को मिक्स कर लिया, मिट्टी को मिक्स कर लिया तो ऑलरेडी ये डिकम्पोज हो जाएगा। जब ये ड्राई अगर नहीं होगा तो कोई ज़रूरत नहीं है डिकम्पोज पानी डालने की। आपको बताएं कि इसका प्रोसेस ये है कि कम से कम ये 40 से 45 दिन में ये बन के तैयार होगा। और 40 से 45 दिन के बनने के दौरान आपको बीच में काम ये करना है कि इसको ढक्कन को हटाने के बाद आपको कम से कम 4 से 5 दिन, 3 दिन बाद आप इसको ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर आपको हमेशा इसको करना पड़ेगा। आप कर देंगे तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि बहुत जल्दी से ये डिकम्पोज होगा। और ये काम आपको हर 3 दिन 4 दिन पे एक बार करना ज़रूरी है। और इस तरीके से आप देखेंगे कि 40 से 50 दिन बाद आपका बहुत ही बढ़िया खाद बन के अब ये हो जाएगा तैयार। कुछ इस तरीके से बन के हो जाएगा तैयार और इस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको हम बताएं कि इसको आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गमलों में इस्तेमाल कर सकते हैं या ज़मीन पे कोई प्लांट लगा वहाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से इतना इतना आप इस्तेमाल करेंगे तो बहुत बढ़िया आपको रिस्पांस मिलेगा। और बरसात के समय में दोस्तों एक समस्या ये भी आती है कि बहुत लोग लिक्विड फर्टिलाइज़र इस्तेमाल कम करते हैं, क्योंकि ऑलरेडी पानी से गमला फुल रहता है, नम्र नमी रहती है। तो इस खाद को आप इस्तेमाल करिए बरसात के मौसम में, आपको होता है कि बहुत ही बेहतरीन इसका रिस्पांस आपको मिलेगा। आप जितना आपके पास पॉट की साइज उसी हिसाब से इसको चारों तरफ से पौधे पे आप डाल दीजिए। डालने के बाद आप छोड़ दीजिए, बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पांस मिलेगा। आप फूल वाले पौधे हैं या सब्जी वाले पौधे हैं या इंडोर प्लांट है या आउटडोर प्लांट है, किसी भी प्लांट पे इसको आप छिड़काव कर सकते हैं, आप बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पांस मिलेगा। एक बार दोस्तों बनाइए, बनाने के बाद इसका इस्तेमाल कीजिए। बहुत लोग कमेंट करते थे कि सर ये जो उपला निकलता है लिक्विड फर्टिलाइज़र से कैसे बनेगा, तो मैंने वीडियो बना के आपको दे दिया, क्योंकि ये वीडियो दोस्तों बनाने में कम से कम महीने से 2 महीने का टाइम लगता है, तुरंत तो ये बनता नहीं है, तो इसीलिए दोस्तों बहुत डिले हो गया ये वीडियो आने में। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा है वीडियो को लाइक करेगा।